तो नमस्कार दोस्तों, मैं रघुनंदन कुमार एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल IaSunPAD पर। और आज हम पढ़ेंगे स्क्वायर्स ऑफ डेसिमल। जैसा कि सभी लोगों ने आ, बोला था मुझे कि सर square of decimal पढ़ाइए, आपने multiplication पढ़ाया, सब्ट्रैक्शन पढ़ाया, एडिशन division पढ़ा हमने, तो हम चाहते हैं कि square भी पढ़े। तो मैं आपको देखिए बेसिक तो स्टार्टिंग करूंगा आज square of decimal के, के कुछ कंसेप्ट के साथ। ये कंसेप्ट एक बार सीख लेना तो आपको जो डेसिमल के जो क्वेश्चंस होंगे स्क्वायर्स के वो बहुत आसानी से आप कर पाओगे। देखिए क्या करना है आपको, सबसे पहले मैं बताता हूँ। थंब रूल ये याद रखना है कि अगर मान लो आ, कोई भी कोई नंबर दे दिया आपको, ठीक है, जिसमें एक डेसिमल आ रहा है और आपको उसका square करना है, ठीक है, तो जो भी फाइनल आंसर आएगा, फाइनल आंसर जो भी आए, अभी मैं ये फाइनल आंसर नहीं है, ठीक है, जैसे आप 0.1 का square करोगे तो जरूरी नहीं है कि 0.01 ही आए, मैं सिर्फ समझाने के तौर पर बता रहा हूं कि जो भी फाइनल आंसर आएगा उसमें अगर डेसिमल के बाद एक डिजिट है तो फाइनल आंसर में आपको राइट हैंड साइड से दो डिजिट के बाद आपको डेसिमल लगाना है, ठीक है। मान लो अगर square करना है आपको जिसमें आपको डेसिमल के बाद दो डिजिट दे रखी है, ठीक है, तो फाइनल आंसर में क्या आएगा, फाइनल आंसर में आपको राइट हैंड साइड से चार डिजिट के बाद आपको डेसिमल लगाना है, ठीक है। मान लो अगर यहाँ पे आपका डेसिमल तीन डिजिट का हो जाए, तीन डिजिट का square आ जाए यहाँ पर, तो फाइनल आंसर में आपको छह डिजिट के बाद आपको डेसिमल लगाना है, ठीक है। होप आपको ये समझ में आया होगा, नहीं समझ में आया तो एक एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं, समझ जाओगे, ठीक है। लेकिन इस कंसेप्ट को ध्यान में रखना ताकि आपको आसानी होगी, ठीक है। देखो अब पहला मैं एग्जाम्पल लेता हूं आपका, एग्जाम्पल नंबर वन, ठीक है। एग्जाम्पल मान लो 0.5 का square आया। अब इसे आप दो तरीके से कर सकते हो, देखो मैं कैसे बताता हूँ। देखो 0.5 को आप 0.5 मल्टीप्लाइड बाय 0.5 लिख, लिख सकते हो, क्योंकि ये square को मल्टीप्लाई बोलते हैं, ठीक है। अब मैंने बताया था आपको, अगर आपने मेरा multiplication पढ़ा हो तो, तो 0.5 को मैं ऐसा लिख सकता हूँ 0.5 बाय 1 मल्टीप्लाइड बाय 0.5 बाय 1, ठीक है। यहाँ से डेसिमल हटाया मैंने, ये एक zero यहाँ लगा, यहाँ से एक डेसिमल हटाया, zero यहाँ लगा, ठीक है, मैंने हटा दिया। ऊपर क्या बन गया, फाइव फाइव ट्वेंटी फाइव, नीचे बन गया हंड्रेड, ठीक है। अब मैंने आपको बताया था कंसेप्ट में कि अगर नीचे दो zero है, अगर इन zero को हटाना है मुझे तो क्या करना पड़ेगा, इन दो zero है तो दो डिजिट के बाद मुझे डेसिमल लगाना पड़ेगा 0.25। अगर आपने मेरा वीडियो नहीं देखा है तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं, जहां पर multiplication और division में मैंने यही कंसेप्ट पढ़ाया है, ठीक है। तो ये इसका आपका आंसर आ गया, ठीक है। एक तो कंडीशन ये बनती है, दूसरी कंडीशन क्या बनेगी आपको मैं बताता हूं। 0.5 का square और भी आसानी से करने के लिए क्या करो आप, इसको 0.5 मल्टीप्लाइड बाय 0.5 उतार लो। अब आपको पता है कि इतना लंबा नहीं करना हमें, तो क्या कर लो आप, इसको सिर्फ zero zero को छुपा दो। फाइव फाइव से कितना होता है ट्वेंटी फाइव, डेसिमल के बाद कितनी वैल्यू है एक, और डेसिमल के बाद कितनी वैल्यू एक, मतलब आपको क्या करना है, दो आ गया, वन प्लस वन टू, इन दो डिजिट के बाद आपको डेसिमल लगाना है, वन टू और ये डेसिमल लग गया, ये आपका आंसर चुटकियों में आया आंसर, ठीक है। ये करने के बजाय ये भी कर सकते हो, लेकिन अगर आप पहले स्टेज में अगर आपको नहीं समझ में आया तो आप ये स्टेप वाइज भी कर सकते हो, धीरे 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 आप इस पे चले जाना है, ठीक है। देखो एक और एग्जांपल के थ्रू समझाता हूं। अगर मान लो आप बोलोगे सर ये 0.5 की जगह कोई दूसरा आ गया तो देखो मैं बताता हूं आपको, ठीक है, कैसे। मान लो कुछ क्वेश्चन आ गया आपका, जैसे आपने पढ़ा था क्वेश्चन नंबर टू, वन पॉइंट फाइव का square. देखो अगर ये करोगे आप तो कैसे करोगे, पहले वाले स्टेप से बताता हूँ, one point five multiplied by one point five, फिर आप क्या करोगे, वन उतारा वन उतारा, यहाँ पे वन मतलब डिनोमिनेटर वन ही मानते हैं, मैंने बताया था आपको। ये डेसिमल हटाया तो एक zero यहाँ आ गया, एक डेसिमल हटाया zero यहाँ आ गया। फिफ्टीन फिफ्टीन से कितना होता है टू ट्वेंटी फाइव, अगर आपको टेबल आता हो तो, ठीक है, और टेन टेन से हंड्रेड, ठीक है। अब मैंने बताया था आपको कि नीचे दो zero है तो दो zero है तो इनको दो zero को हटाने के लिए क्या करना पड़ेगा, दो डिजिट के बाद में डेसिमल लगाना पड़ेगा। तो two twenty five right hand side से चला मैं तो वन टू और यहाँ डेसिमल, ये आपका आंसर आ गया, ठीक है। आया समझ में? हो आपको समझ में आया होगा। वो नहीं तो आप सिंपल भी कर सकते हैं 1.5 का square, ये कैसे करोगे आप, 1.5 मल्टीप्लाइड बाय 1.5। अब देखो यहाँ पे आप एक काम करो, डेसिमल को छोड़ दो, आप इसे क्या मानो 15 मल्टीप्लाइड बाय 15। अब यहाँ पे आप ट्रिक लगा लो, 15 15 से क्या होता है, मैंने बताया था दो ब्लॉक बनाओ, 1 मल्टीप्लाइड बाय 2 करो, 5 का square करो, ये आएगा 225, ठीक है, ये आपका आंसर आ गया। अब कितने डेसिमल का कितने डिजिट थी, वन, तो ये वन जोड़ा, डेसिमल और कितने डिजिट है, वन, वन प्लस वन दो, मतलब दो डिजिट के बाद मुझे डेसिमल लगाना है, तो two point two five is my answer, ठीक है। ये सिर्फ समझाने के लिए बता रहा हूँ, अदरवाइज सही बता रहा हूँ आपको, है ना, आंसर जब आप प्रैक्टिस में लाएंगे ना तो बहुत जल्दी से करेंगे, ठीक है। एक और एग्जाम्पल समझ लेते हैं ताकि आपको बिल्कुल क्लियर ही हो जाए माइंड में, एक बार डाउट ही ना रहे, ठीक है। देखो मैं दूसरा क्वेश्चन समझाता हूं आपको। मान लो मैंने जैसे एग्जाम्पल वीकली टेस्ट में दिए थे दो क्वेश्चन, 3.5 का square और 8.5 का square, दोनों कर लेते हैं, ठीक है। अब मैं दोनों शॉर्टकट मेथड से कर रहा हूं, देखना। 3.5 मल्टीप्लाइड बाय 3.5 आपने ऐसे लिखा। अब मैंने बताया था यहाँ पे 5 की ट्रिक बन रही है, तो क्या करो आप दो डेसिमल बना लो, 5 का square लिखो, यहाँ पे आप 3 मल्टीप्लाइड बाय 4 कर लो, ठीक है। थ्री फोर ट्वेल्व और ट्वेंटी फाइव, ये आपका आंसर अभी नहीं आया है, ठीक है। नॉर्मल आंसर आया जब आप thirty five multiplied by thirty five करते थे, ठीक है, ऐसे ये इसका आंसर आया। अब आपको डेसिमल में लगाना तो डेसिमल कितने डिजिट है, वन, यहाँ पे वन प्लस वन टू, तो यहाँ दो डिजिट के बाद आप ये डेसिमल लगा दो, ये आपका आंसर आ गया फाइनल, ठीक है। अब इसका आंसर आ गया ये, ठीक है। अब आप बोलोगे 8.5 का square, कोई दिक्कत नहीं है, 8.5 मल्टीप्लाइड बाय 8.5, क्या करा आपने, ये दो डिजिट बनाई, 8 मल्टीप्लाइड बाय 9, ये 5 का square, ठीक है, एट नाइन सेवेंटी टू और फाइव फाइव ट्वेंटी फाइव, ठीक है। डेसिमल कितनी डिजिट है, one one, one plus one two, तो दो डिजिट के बाद आपने डेसिमल लगा दिया, ये आपका आंसर आ गया, ठीक है। अब आप बोलोगे सर ये तो हमेशा आप 3.5, 8.5, 1.2, मतलब आपने एक एक डिजिट का लिया। मैंने क्या बताया था, एक कंसेप्ट और बताया था आपको कि मान लो आ, कोई क्वेश्चन आ जाए, कोई दूसरा क्वेश्चन आ जाए कि सर टू पॉइंट टू फाइव आ जाए, ठीक है, कोई क्वेश्चन आ जाए, कैसा आ जाए, टू पॉइंट कौन सा आ जाए, two point four five multiplied by two point four five आ जाए, ठीक है, ऐसा कुछ क्वेश्चन आ जाए, ये square आ जाए, मतलब टू पॉइंट फोर फाइव का square, तब क्या करेंगे, तो अभी भी कुछ नहीं करना है, ये भी ट्रिक से आप कर ही सकते हो। यहाँ पर 24 मल्टीप्लाइड फाइव का square करा, यहाँ पर 24 मल्टीप्लाइड बाय 25 कर दो। अब आपको पता है 25 25 625 होता है, 625 में अगर 25 गया तो 620 होता है, सॉरी 625 600 होता है, ठीक है, 625।
और क्या करा आपने, कितने डिजिट थे यहाँ पे, डेसिमल के बाद दो डिजिट थे, तो one two three four, one two three four, ये आपने आंसर आ गया आपका आंसर। कितना देर लगा? देखो ये आप ट्राई करोगे ना तो धीरे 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 आपकी स्पीड बढ़ती जाएगी, और यही यकीन मानना आप है ना चुटकियों में आंसर लाओगे और आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। लेकिन परफेक्शन आपको करना पड़ेगा, आपको प्रैक्टिस की, प्रैक्टिस मेक्स यू परफेक्ट, ठीक है, ये थंब रूल है, ठीक है। तो होप आपको ये समझ में आया होगा, समझ में आया तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें आपके अपने चैनल IaSunPAD को। और अगर कुछ भी डाउट होता है मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं, ताकि मैं इनके solution और भी कुछ मैं इंप्रूव कर सकूं आपको और अच्छे से समझाने के लिए, ठीक है। तो उम्मीद करूंगा पसंद आया है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।